हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक तो मैं चैनल मैंसेल्फ वैश्निवी खुरबड़ दे फिर्स्ट यर्ड भी एचेमे स्टुटंट फॉम्योपेथिक मेडिकल कॉलेज और फॉस्पिटल लातु तो तुड़े आइट तेल यू अबाओ दे फिर्स्ट यर्स इलावस इन भी एच अबाओ देखेंगे कि भी एचेमे स्ट यर्र में हमें कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं तो फिर्स्ट अनाटॉमी फिजियालोजी होमियोपेथिक फार्मसी होमियोपेथिक मटेरिया मेडिका और गैनन ऑफ मेडिसीन एंड रेपर्टी एंड योगा यह साथ प्रणी के सब्ण होते हैं एकजाम के लिए एकजाम अनाटॉमी की फिज्द लॉजी एचमे और गैनाटुमम और ओमियोपेथिक फार्मसी इन पार्फ सब्जेक्ट के एकजाम हमें फर्स्ट यार में देने पड़ेंगे और रिपर्टी और योगा यह सिर्फ हमें पढना ह होता है लेकिन इंफ़ पास सब्जिक्ट्स की exam हमें १ा में देने पडोंगे अब हम देखेंगे कि पेपर अन्य ऑपर्टी ब्यात劍 में किसा रहता है तो अन्य अना तॉमी कंग सब्जक्ट है एक फ्रक्थे स्भीड शुक्त हथा आर्प death थेरी का हो गया है 200 marks और practical भी 200 marks का होता है so total anatomy subject हो गया हमारा 400 mark और same as it is physiology के लिए भी paper first paper second 100-100-200 और practical 200 total 400 so HMM 100 marks का थेरी का paper होता है 100 marks का practical 200 marks HMM को और्गेनल को भी same और pharmacy को भी same ऐसा हमारा marks wise distribution होता है so exam में question कि type क्या आते हैं तो first question FCQ 20 MCQ second question short answer question third question short answer question fourth long answer question but marks wise distribution होता है और एक question होता है वो भी log answer question होता है last का log answer question 20 marks के लिए होता है so एसा question pattern है paper pattern so this is all about today's topic syllabus and new syllabus in the year james first year so I hope video आपको content आपको important लगा हो तो like share subscribe जरूर करे मिलते हैं नेक्स वीडियो में तर तकी ले टाटा बाई बाई